Hello everyone, welcome back to my channel easy cooking and recipes. So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं Diwali special snacks, यानी कि आज हम बना रहे हैं मठरी। मठरी आपने अलग अलग तरह से बनाकर खाई होंगी, लेकिन एक बार इस तरह से बनाकर देखिए दोस्तों, बहुत ही कम समय में आसानी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खस्ता मठरी हमारी बनकर तैयार होती हैं। आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो मठरी बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा यानी कि ऑल पर्पज़ फ्लावर ले लिया है। कितने लोगों के लिए कितनी क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से ही मैदे की क्वांटिटी लीजिए। फोर टेबल स्पून ऑयल मैंने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके हम इसमें ऐड करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को आपको पहले बहुत अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद हम डो लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, आप थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाइए और सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लीजिए। डो को बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना है। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाइए और सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डो हमने लगा लिया है। तो अब आपको करना क्या है, थोड़ा सा तेल डाल देना है इसके ऊपर। सिर्फ दो तीन ड्रॉप ही तेल आपको डालना है और तेल डालने के बाद इस तरह से पूरे आटे में आपको अच्छे से लगा देना है। डो को हम करीब 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे, तो इसे ढककर रेस्ट पर छोड़ दीजिए। करीब करीब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। एक बार टाइट हाथों से डो को आप बहुत अच्छे से मसल लीजिए इस तरह से। थोड़ा सा मिक्स आपको लेना है और मीडियम साइज़ की लोई बनाकर तैयार करनी है। आप चाहें तो एक साथ सारी लोइयाँ बना लीजिए या फिर साथ साथ बनाते जाइए और रोल करते जाइए। तो चलिए अब हम इसे रोल कर लेते हैं। थोड़ा सा तेल आप इसके ऊपर लगा लीजिए जिससे कि ये चिपके ना। तो इस तरह से हमें इसे रोल करना है पतला सा। ध्यान रखिए रोटी के साइज़ का हम इसे रोल करेंगे और आपको ये शीट मोटी बिल्कुल भी नहीं रखनी है। एकदम पतली शीट हमने यहाँ पर बेल कर तैयार कर ली है। तो अब हम इसे कट करेंगे। तो इस तरह से आपको कट करना है। पहले सेंटर में से इस तरह से कट लगा लीजिए और इस तरह से क्रॉस करते हुए आपको कट करना है जिस तरह से मैं कर रही हूँ। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, जो लंबे लंबे ट्रायंगल्स हैं कॉर्नर से आपको इन्हें इस तरह से रोल करना है। हल्के हाथ से प्रेस करते हुए रोल करते जाइए। ये देखिए इस तरह से बहुत ही बढ़िया हमारी ये एक मठरी बन गई है। तो इसी तरह से हमें रोल करते जाना है और ध्यान रखना है हल्के हाथ से प्रेस करते हुए ही आपको रोल करना है। एक बार फिर से देख लीजिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह से आपको करना है। तो सारी मठरियाँ आप इसी तरह से बनाकर तैयार कर लीजिए। कढ़ाई को हमने पहले ही गैस पर चढ़ा दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिए और मीडियम फ्लेम पर आप मठरियों को फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पर शुरुआत में मैंने थोड़ी सी मठरियाँ डाल दी हैं फ्राई होने के लिए। मीडियम फ्लेम पर चारों तरफ से हम मठरियों को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखिए आप बीच-बीच में इन्हें अच्छे से चलाते रहिए जिससे कि ये जले ना और अंदर से कच्ची भी ना रहे।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया सुनहरा सा कलर आने लगा है। तो मठरियाँ हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं, इन्हें हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। गर्मा गर्म खस्ता मठरी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से बाकी सारी मठरियाँ भी आप बना लीजिए। और देखा आपने कितने कम समय में आसानी से हमने ये यूनिक स्टाइल की मठरियाँ बनाकर तैयार की हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। साथ ही मेरे अमेजिंग रेसिपीज़ के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। हम जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।